सामप्रदाइक सद्भावना सम्मेलन में शामिल हुने इद दौराय मध्य प्रदेश के पूर्वे मुख्य मंतरी दिग्विजय सिंग जहां उन्होंने पत्रकारों से चर्चा की साथ ही दिग्विजय सिंग ने भाजबा सरकार को आड़े हाथों लेते हुए जम कर आरूप लगाए कॉंग्रेस के पूर्वे मुख्य मंतरी दिग्विजय सिंग ने पत्रकारों से चर्चा के दौरान कहा कि भारतिय जंदा पार्टी के पास केवल एक ही एजिंडा है हर चुनाव में विकास की बात करते हैं और आखरी में हिंडू मुसल्मान पर भाशन देते हैं देखिए हमारे रिपोर्टर चंकी बाजपे की ये रिपोर्ट ओवेसी जो हैं अपना ग्रह राज तेलंगा ना में सारी सीटों में क्यों नहीं लड़ते हैं मां क्यों नहीं लड़ते बिहार में क्यों लड़ते हैं यूपी में क्यों लड़ेंगे केवल भाजपा से मिली जुली कुष्टी है मैं तो शुरू से इस बात को कहता रहा हूँ कटर पंती विचारधारा चाहे हिंदों की है चाहे मुसल्मानों की हो एक सिख्ये के दो पहलू हो और इसलिए दिग्विजे सिंग पर एक तरफ जहां आरेसेस ने मानहानी के दावे किये हुए है वहीं ओवेसी ने मेरी खिलाब मानहानी का दावा किया हुआ है और एक फ्रॉड राम बाबा राम देव ने भी किया हुआ है तो मैं इन बातों से नहीं डरता क्योंकि जो मैं कहता हूँ प्रमान के साथ कहता हूँ यह तो आप ओवेसी जी और ओवेसी जी और नरेन मोदी जी से पूछिए क्यों खड़ा किया है हम लोगों पे तो राश्ट दोग के केस लग जाते हैं ओवेसी जी भी क्यों नहीं लगते हैं रदुभाशी से जुड़ने के लिए वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूले